बूढ़ा आदमी कुत्ता के साथ एक गाव में रहने वाला एक बूढ़ा आदमी था जो अपने बेटे के साथ रहता था। उसका बेटा बहुत ही लापरवा था और अपने पिता की देखभाल नहीं करता था। बेटे के कारण बूढे आदमी की जिन्दगी बहुत ही बुरी तरह से बदल गई। एक दिन बूढे आदमी को एक बेचारा कुत्ता मिला। वह बेचारा कुत्ता बहुत ही दुर्बल था और बूढे आदमी के द्वारा खाने की देख भाल की जाती थी। इस तरह उनकी दोस तारे कुत्ते की देख भाल कर रही हैं, तो उसने अपने पिता से कहा कि यह कुत्ता हमें असंभव स्थिती में हैं और हमें उसे कोई फाइदा नहीं हो सकता है। बूड़े आदमी ने उत्तर दिया कि हमें उसकी मदद करना चाहिए क्योंकि उसे हमारी मदद की जरूरत है। कुछ दिनों बाद उन दोनों को एक बार फिर से असंभव स्थिती का सामना करना पड़ा। यह कुट्टा अपनी दुरबलता के कारण खुखारिश में था और बूड़े आदमी ने उसे नहलाने ले जाने का फैसला किया। बूड़े आदमी ने अपने बेटे से कहा कि वह नहाने जाएगा और कुछ देर में वापस आ जाएगा। बूडे आदमी ने उसे नहलाया, खाना खिलाया और उसे स्वस्थ होने तक देख भाल की। कुछी दिनों में बेचारा कुट्ता स्वस्थ हो गया और उसने बूडे आदमी को अपनी वफादारी और प्यार से जीत लिया। बूडे आदमी ने उसे अपने साथ रखा और उसकी देख भाल की। उसके बेटे ने इससे सीख ली की समझदारी और दया की आवशक्ता हमेशा होती है और हमें दुरबलता की समझ होनी चाहिए। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें समझदारी और दया के साथ अपने परिवार, दोस्तों और अग्यातों की मदद करनी चाहिए। हमें दुसरों की दुर्बलताओं के साथ समवेदन शील होना चाहिए और उनकी मदद करनी चाहिए। यह कहानी हमें यह भी बताती है कि प्रत्तिक जीव का जीवन महत्वकूर्ण होता है और हमें सभी जीवों के साथ समवेदन शील होना चाहिए। तो मित्रो यह छोटी सी कहानी आपको पसंद आये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही और नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करें ऐसे ही नई-नई कहानी सुनने के लिए मैं मिलता हूँ एक और नई कहानी के साथ जब तक के लिए नमस्कार